खैरलांजी थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम सावरी में कुछ दिनों से पूर्व महज 60 रुपए की उधारी के लिए 5 लोगों ने मिलकर ग्रामीण सुंदरलाल बीरनवार नामक एक ग्रामीण की लाठी मारकर हत्या कर दी थी। इस मामले को 20 दिन बीत जाने के बाद भी खैरलांजी पुलिस ने अब तक सभी आरोपियों को गिरफ्तार करने में नाकाम रही है, जिससे परेशान ग्राम सावरी निवासी मृतक सुंदरलाल की पत्नी दमयंती बिरनवार ने बुधवार को एसपी कार्यालय में ज्ञापन सौंपा है,
जिसमें उन्होंने खैरलांजी पुलिस पर इस प्रकरण में कोई कार्यवाही न किए जाने के आरोप लगाते हुए उनके पति के सभी हत्यारे को जल्द से जल्द गिरफ्तार कर उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाने की मांग की। इसी मांग को लेकर एसपी कार्यालय पहुंची मृतक की पत्नी दमयंती बिरनवार ने बताया कि उनके पति मजदूरी का कार्य करते थे, जिनके ऊपर गांव के ही निकेश लिल्लारे के 60 रुपये उधार थे। 16 अप्रैल को जब वे अपने पति के साथ आधार कार्ड से पैसे निकालने जा रहे थे, तभी निकेश ने उसके पति से उधार के 60 रुपये मांगे, जिस पर उसके पति ने 2-3 दिनों में पैसे देने की बात कही। इस पर निकेश और उसके पति के बीच विवाद हो गया था और इसी विवाद में निकेश के साथ तुलसीराम लिल्लारे, निकेश और राजेश लिल्लारे, सुखराम लिल्लारे व पदम दमाए ने एक राय होकर उसके पति के साथ विवाद किया था। वहीं उन्होंने लाठी लेकर उनके साथ मारपीट शुरू कर दी थी, जिससे उसके पति गंभीर रूप से घायल हो गए थे, जिससे उसकी मौत हो गई थी। इस मामले में निकेश लिल्लारे ने पुलिस से साठगांठ कर अपनी गिरफ्तारी दे दी, लेकिन इसी मामले में जुड़े अन्य 4 आरोपी अभी भी फरार है, जिन्हें पुलिस गिरफ्तार नहीं कर रही है।
ऑफिस
मेरे पति का मर्डर हो गया है।
कब हुआ था और क्यों हुआ था?
वो
14 तारीख।
14 तारीख को हुआ था।
क्यों हुआ था?
60 रुपये को, 60 रुपये इनके थे, उनका था।
हम्म
यही बात को लेके उनकी दोनों आपस में तू तू मैं मैं होने लगी।
हम्म
हम लोग ठेकेदार ने पैसे डाले थे तो वहाँ जा रहे थे।
हम्म
वो उनका नाम है पंकज गोमासे के घर जा रहे थे।
पंकज कुमार से।
हम्म
तो जिसका पैसा है उसने बोला कि पैसे दे, तो इनने बोले कि 2-3 दिन में दे दूँगा, वापस कर दूँगा, अभी है नहीं है।
हम्म
तो बोला कि मैं तेरे को मार डालूंगा। इसी बात को लेके उनने गाड़ा की उभारी निकाले और सिर पे 2 बार वार कर दिए पांचों ने।
हम्म।
एक ने उभारी दिया पदम दमाए ने, और उनका नाम क्या है,
कितने लोग थे ऐसे?
5 लोग।
5 लोग थे।
तो आपके पति का क्या नाम है जिनकी मौत हो गई?
सुंदरलाल बिरनवार।
मौके पे मौत हो गई।
हाँ,
कहाँ एफआईआर दर्ज कराए थे?
खैलांजी चौकी में करवाए।
क्या हुआ?
कुछ भी कार्रवाई नहीं कर रहे, वो ध्यान नहीं दे रहे।
तो एक तो लग मृत्यु है, बाकी 4 फरार।
4 फरार हैं।
तो गिरफ्तारी नहीं हुई है।
नहीं हुई।
तो आप मांग क्या करने आए?
हम कागज़ देने आए एसपी को, और ये यहाँ पे मुझे पेपर में नाम आना चाहिए उनका।
नहीं, यानी ये कहने का मतलब है कि अभी कोई किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई।
नहीं, 4 की नहीं हुई है, 3, 1 की हो गई है,
हाँ
एक की गिरफ्तारी हुई, 3 फरार हैं।
हाँ हाँ।
4 फरार है।
और मोहनलाल सरपंच उनको सहायता दे रहा है, और नकुल दमाए, रुस्तम दमाए।
रुस्तम दमाए।